हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज के इस वीडियो में हम आपका क्लास नाइन्थ का ये जो मॉर्निंग शिफ्ट का Social Science का क्वेश्चन पेपर है तो इसका हम सॉल्यूशन करेंगे, यानी कि इस क्वेश्चन पेपर का answer key करेंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि आपने एग्जाम में कौन से क्वेश्चन के आंसर सही किए हैं और कौन से क्वेश्चन के आंसर में आपकी मिस्टेक हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले खंड क का देखिए। खंड क का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा। इसमें बोला गया था कि भारत सरकार डैश के माध्यम से अधिप्राप्त अनाज, गेहूं व चावल का भंडार करती है, तो भारतीय खाद्य निगम के माध्यम से, यानी कि इसका बी ऑप्शन करेक्ट था। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है कि नवीन की आयु 10 वर्ष है एवं वह रेस्टोरेंट में वेटर का कार्य करता है, बताइए नवीन के किस मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है, तो उसके शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है इसका हनन हो रहा है, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, 2011 की जनगणना के आंकड़ों के अनुसार भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य, तो ये है उत्तर प्रदेश। ठीक है, इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है कि रूस की संसद कहलाती है, तो ड्यूमा कहते हैं हम रूस की संसद को, यानी कि फोर्थ का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, इसमें बोला गया था मिलान करने के लिए, तो पहला है कार्ल मार्क्स, तो कार्ल मार्क्स का हम किससे मिलाएंगे, कार्ल मार्क्स साम्यवादी विचारधारा के संस्थापक थे, तो यानी कि तीसरे से मिला देंगे। इसके बाद व्लादिमीर लेनिन, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बोल्शेविक पार्टी के नेता थे, यानी कि फर्स्ट से मिला देंगे। और स्टालिन, स्टालिन का हमारा हो जाएगा स्टालिन का सामूहिकीकरण, यानी कि फोर्थ से मिला देंगे। और फिर निकोलस द्वितीय का हो जाएगा रूस का जार। ठीक है, तो ये हमने मिलाया है, ए का थर्ड से मिलाया है, बी का हमने फर्स्ट से मिलाया है, और सी का फोर्थ से और डी का सेकंड से, यानी कि ये वाला बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो फिफ्थ का बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट है। इसके बाद इंग्लिश मीडियम में देखिए, जो मैंने आपको हिंदी मीडियम में राइट ऑप्शंस बताए हैं वही इंग्लिश मीडियम में भी राइट ऑप्शंस हो जाएंगे। जैसे कि फर्स्ट का मैंने आपको बी ऑप्शन बताया था, इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है तो सेकंड का सी ऑप्शन बताया था। इसी तरह से बाकी जो क्वेश्चन है उनके आंसर आप देख सकते हैं। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट है question number six. Question number six में बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 के संदर्भ में सही है। तो इनमें से सही बताना है हमें, ये जो हमें तीन दिए गए हैं इनमें से। तो पहला हमारा है कि कम से कम 100 दिन के लिए रोजगार सुनिश्चित किया गया, ये हमारा सही है। ठीक है, इसके अलावा एक तिहाई रोजगार महिलाओं के लिए आरक्षित किया गया, तो ये हमारा जो है ये भी बिल्कुल करेक्ट है। और तीसरा है कि यह शहरी क्षेत्रों के लिए रोजगार को सुनिश्चित करता है, ये सही नहीं है, ठीक है, यानी कि शहरी क्षेत्रों के लिए नहीं बल्कि ग्रामीण क्षेत्रों के लिए रोजगार को सुनिश्चित करता है। तो पहला और दूसरा हमारा खाली सही है, तो ये रहा सी ऑप्शन में केवल एक व दो, यानी कि सिक्स्थ का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए एवं सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये हमें चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, इनको हमें सही क्रम में लगाना है। तो इसमें सबसे पहले हमारा हो जाएगा लुई सोलहवें फ्रांस का राजा बनता है, यानी कि ये फर्स्ट नंबर पर आ जाएगा। इसके बाद अगला हमारा हो जाएगा कि राजा की शक्तियों को सीमित करने के लिए एक संविधान बनाया जाता है, ये हमारा सेकंड नंबर पर आ जाएगा। और फ्रांस एक गणतंत्र बन जाता है, ये हमारा थर्ड नंबर पर आएगा। और इसके बाद नेपोलियन फ्रांस के सम्राट बनते हैं, यानी कि ये हमारा फोर्थ नंबर पर आएगा। तो सबसे पहले हमारा सेकंड, फिर ये हमारा थर्ड, फिर उसके बाद फर्स्ट और फिर फोर्थ। तो सेकंड, थर्ड, फर्स्ट और फोर्थ ये रहा ए ऑप्शन में, तो इसीलिए सेवेंथ का ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट देखिए, गलत मिलान की पहचान करने के लिए बोला गया था, तो इसमें कंचनजंगा नेपाल ये हमारा गलत है, कंचनजंगा नेपाल में नहीं है हमारा, तो इसीलिए एट्थ का डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, इसमें हमारा अभिकथन और कारण वाला क्वेश्चन दिया गया है। तो सबसे पहले अभिकथन को पढ़ते हैं। एक लोकतांत्रिक सरकार चुनाव जीतने के लिए अपने अधिकारों का दुरुपयोग कर सकती है, तो ये हमारा गलत है। एक जो लोकतांत्रिक सरकार होती है वो अपने चुनाव जीतने के लिए अपने अधिकारों का दुरुपयोग नहीं कर सकती, फिर वो लोकतंत्र किस बात का कहा जाएगा। तो इसीलिए अभिकथन हमारा गलत है। कारण में दिया है कि लोकतांत्रिक सरकार कानून और नागरिक अधिकारों का आदर करती है, तो कारण सही है लेकिन अभिकथन गलत है, तो इसीलिए इसमें हमारा जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए ये रहा हमारा डी ऑप्शन, अभिकथन गलत है और कारण सही है, तो इसीलिए नाइन्थ का डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। इसके बाद देखिए question number ten, question number ten में बोला गया है भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 2.4% है। तो ये तो हमारा अभिकथन सही है कि जो भारत का क्षेत्रफल है वो विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 2.4% ही है, तो इसीलिए अभिकथन सही है। कारण में बोला है कि भारत का स्थल सीमा 15,200 किलोमीटर है, ये भी सही है। कारण भी सही है, अभिकथन भी सही है, लेकिन इस अभिकथन की ये कारण सही व्याख्या नहीं है, सही एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो इसीलिए इसका बी ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पर। इसमें देखिए अभिकथन में हमें दिया गया है कि हरित क्रांति खाद्यान्नों में भारत की आत्मनिर्भरता के लक्ष्य का एक साधन है। तो अभिकथन हमारा करेक्ट है और कारण में है कि हरित क्रांति ने भारत में खाद्य उत्पादन को बढ़ाने में मदद की है, कारण भी सही है। और इस अभिकथन की ये जो कारण है ये सही एक्सप्लेनेशन भी है, सही व्याख्या भी है, तो इसीलिए इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इलेवेंथ का ए हो गया। इसके बाद इंग्लिश मीडियम में देखिए, जो मैंने आपको हिंदी मीडियम में बताया है वही इंग्लिश मीडियम में भी राइट हो जाएगा। और इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में अभिकथन में हमें दिया गया है कि पूर्वी घाट असंतुलित एवं अनियमित है। तो ये हमारा जो अभिकथन है ये करेक्ट है कि जो पूर्वी घाट होता है वो हमारा असंतुलित है और अनियमित भी है, अभिकथन सही है। और कारण में बोला है कि पूर्वी घाट भारत के उत्तर पश्चिम भाग में अवस्थित है, ये कारण गलत है हमारा, तो इसीलिए इसका सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अभिकथन सही है और कारण गलत है, तो इसीलिए हमारा सी ऑप्शन ट्वेल्थ का सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, इसमें बोला गया है कि निम्नलिखित जानकारी को पढ़िए और उसके लिए सही पारिभाषिक शब्द का चयन विकल्पों में से कीजिए। तो देखिए हमें यहाँ पर दिया गया जानकारी, इसको हमें पढ़ना है। नागरिक कैसे सोचे, किस तरह अपने विचारों को अभिव्यक्त करे और अपने विचारों पर किस तरह अमल करे, इस पर कोई अनुचित पाबंदी नहीं होगा। तो ये हमारा जो है स्वतंत्रता कहलाता है। ठीक है, यानी कि थर्टींथ का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, इसमें बोला है भारत में किस प्रकार की जलवायु है, तो मानसून जलवायु है भारत में। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा व हृदय की संज्ञा दी है। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो था इसको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान की आत्मा और हृदय की संज्ञा दी थी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व इंग्लिश मीडियम में ये रहा आपका, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का मैंने सी ऑप्शन बताया था, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है इसका भी सी ऑप्शन ही करेक्ट था। और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का मानसून यानी कि ए ऑप्शन और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का बी ऑप्शन। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इसमें बोला गया है मिलान करने के लिए। तो पहला है प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ, तो ये हमारा हो जाएगा प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ कब हुआ था, तो एक अगस्त उन्नीस सौ चौदह को। ठीक है, इसके बाद हिटलर जर्मनी के चांसलर बने, तो ये कब बने थे हिटलर जर्मनी के चांसलर, तो वो बने थे तीस जनवरी उन्नीस सौ तैंतीस को। और वर्साय की संधि कब हुई थी, तो ये हुई थी हमारी अट्ठाईस जून उन्नीस सौ उन्नीस को। और प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति कब हुई थी, तो ये हुई थी नौ नवंबर उन्नीस सौ अट्ठारह को। ठीक है, तो ये हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अब इसके बाद देखिए हमने ए का फोर्थ से मिलाया है, बी का हमने थर्ड से मिलाया है और सी का हमने सेकंड से और डी का फर्स्ट से। तो ये रहा हमारा ए ऑप्शन में, तो इसीलिए सिक्सटीन्थ का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। इसमें बोला गया है कि नेल्सन मंडेला द्वारा लिखित आत्मकथा का शीर्षक है। तो आपको पता होगा कि नेल्सन मंडेला द्वारा जो बुक लिखी गई थी उसका क्या नाम था, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, यानी कि बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, इसमें बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन से कथन दक्कन के पठार के संदर्भ में सही है। तो इनमें से दक्कन का पठार एक त्रिकोणीय भूभाग है, ये तो हमारा सही है। दक्कन का पठार नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है, दूसरा भी सही है। और सतपुड़ा रेंज दक्कन के पठार के उत्तर में स्थित है, ये भी सही है, यानी कि तीनों ही हमारे सही है। तो ये रहा डी ऑप्शन में सभी एक, दो एवं तीन। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, इसमें बोला है केरल एवं कर्नाटक में होने वाली मानसून पूर्व वर्षा को प्रायः कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, आम्र वर्षा। और क्वेश्चन नंबर 20 है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान सभा का सदस्य नहीं था, तो महात्मा गांधी नहीं थे। ठीक है, तो इसीलिए इसका ए ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद इंग्लिश मीडियम में देखिए, सिक्सटीन्थ का ए ऑप्शन करेक्ट था, सेवनटीन्थ का हमारा बी ऑप्शन करेक्ट था, लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, और एटीन्थ का डी ऑप्शन और नाइनटीन्थ का सी ऑप्शन और ट्वेंटी नंबर के क्वेश्चन का ए ऑप्शन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से हमारा खंड ख शुरू हो जाता है, जो कि आपका इसमें आपको आंसर लिख करके बताने थे। ये सारे टू मार्क्स वाले क्वेश्चंस हैं खंड ख में। तो पहला क्वेश्चन बोला गया है इसमें, यानी कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, कि मानसून की वापसी ऋतु में क्वार की उमस क्या है। तो क्वार की उमस क्या है ये हमसे पूछा गया है मानसून की वापसी में। तो देखिए अक्टूबर और नवंबर महीने में क्या होता है कि तापमान जो है वो अधिक हो जाता है, यानी कि अक्टूबर और नवंबर महीने में अधिक तापमान और आर्द्रता के कारण दिन का मौसम असहनीय हो जाता है, जिसे क्वार की उमस कहा जाता है। ठीक है, तो जो मैंने आपको आंसर बताया है ना, वही हमारा इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में बोला गया है कि लोकसभा के अधिकारों का वर्णन कीजिए। तो इसमें हमें लोकसभा के अधिकारों का वर्णन करने के लिए बोला है। अब इसमें आपको कम से कम दो पॉइंट्स लिखने होंगे, ठीक है, क्योंकि ये हमारे टू मार्क्स वाले क्वेश्चंस है। तो पहला हमारा ये हो जाएगा कि लोकसभा बिल पारित कर सकती है। ठीक है, एक अधिकार ये हो गया कि लोकसभा बिल पारित कर सकती है। और दूसरा हमारा ये हो जाएगा कि लोकसभा के पास आर्थिक मुद्दों पर नियंत्रण की शक्ति होती है। ठीक है, तो जो मैंने आपको दो पॉइंट्स बताए हैं ये आप लिख सकते हैं। इसके अलावा कोई और दूसरे पॉइंट्स अगर आपको याद होगा तो वो भी आपने लिखा होगा तो वो भी आपके सही होंगे।
इसके बाद इसी क्वेश्चन में यानी कि क्वेश्चन नंबर 22 में हमें अथवा में भी क्वेश्चन दिया गया है, ये रहा। तो आपको इन दोनों में से किसी एक को करना था एग्जाम में, तो मैं आपको ये भी बता दे रहा हूँ। इसमें हमें बोला गया था राज्यसभा के अधिकारों का वर्णन करने के लिए, ठीक है। ऊपर वाले क्वेश्चन में लोकसभा का जो अधिकार है उसको वर्णन करने के लिए बोला था और नीचे वाले में राज्यसभा के अधिकारों का वर्णन करने के लिए बोला गया है। तो राज्यसभा के क्या अधिकार होंगे? पहला तो ये हो जाएगा कि राज्यसभा राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेती है, ठीक है। एक तो हमारा ये हो जाएगा कि राज्यसभा जो होती है वो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है उसमें भाग लेती है, ठीक है। और दूसरा ये हो जाएगा कि कोई भी विधेयक या कानून, कोई भी विधेयक का कानून बनने के लिए राज्यसभा से पास होना पड़ता है, ठीक है। यानी कि कोई भी विधेयक है उसको अगर कानून बनाना है, वो अगर कानून बनेगा तो उसके लिए सबसे पहले उसके लिए राज्यसभा से पास होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये दो अधिकार हो जाएंगे राज्यसभा के। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, इसमें बोला गया है कि लुई सोलहवें के राज्यरोहण के समय फ्रांस के आर्थिक हालातों का विश्लेषण कीजिए। तो लुई सोलहवें के जो राज्यरोहण उसके समय फ्रांस के आर्थिक हालात कैसे थे उसको हमें बताना है। तो पहला तो हम इसमें ये पॉइंट्स लिख सकते हैं कि अनाज में भारी कमी हुई थी और टैक्स में भी, यानी कि टैक्स को बढ़ा दिया गया था, टैक्स में वृद्धि कर दी गई थी, ठीक है। तो ये आप इसके आंसर में लिख सकते हैं कि अनाज में भारी कमी हुई थी, बहुत ज़्यादा कमी हुई थी और इसके अलावा जो टैक्स हैं वो भी बढ़ा दिया गया था, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 24 में देखिए, इसमें बोला है कि दीर्घकालिक भूखमरी क्या है। दीर्घकालिक भूखमरी के लिए जिम्मेदार किसी एक कारक का नाम बताइए। तो दीर्घकालिक भूखमरी क्या होता है कि लंबे समय तक अपर्याप्त खाना मिलना ही दीर्घकालिक भूखमरी है, यानी कि लंबे समय तक पर्याप्त भोजन ना मिलना, यही हमारा दीर्घकालिक भूखमरी होता है, ठीक है। और इसका एक कारक भी पूछा गया है, तो एक कारण ये हो जाएगा कि बहुत कम आय होना, यानी कि बहुत कम इनकम होना, ये हमारा एक कारण हो जाएगा इसका, ठीक है। तो इसका आंसर आप ये लिख सकते हैं जो मैंने अभी आपको बताया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 25 से हमारा खंड ग शुरू हो जाता है, तो क्वेश्चन नंबर 25 से हम नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे। I hope आपको इतना समझ में आ गया। वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।